नमस्कार, मैं हूं आपके संग nityam मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। Raksha Bandhan में जब आप अपने भाई के हाथ में राखी बांधते हैं तो उसमें भद्रा काल का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। ऐसा मानते हैं कि अगर आपने भद्रा काल में अपने भाई के हाथ में राखी बांध दिया तो ये बहुत ही ज़्यादा अपशकुन होता है। भाई के आने वाले जीवन में बहुत समस्या भी पैदा हो सकता है। इसलिए शास्त्रों में कहा गया है कि भद्रा काल में कभी भी राखी का बंधन नहीं करना चाहिए, ये अच्छा नहीं होता है। इस साल Raksha Bandhan की डेट पर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है। कुछ लोगों का मानना है कि राखी का पर्व इस बार 30 अगस्त को होगा, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि 31 अगस्त को ही राखी का पर्व मनाया जाएगा। क्या है सही, क्या है सच्ची बात, इस पर हम चर्चा करेंगे। आप हमारे साथ बने रहिए। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। इस साल Raksha Bandhan पर भद्रा काल लगने वाला है, जिसके चलते त्योहार की तारीख को लेकर बड़ा ही कन्फ्यूजन फैल रहा है। Raksha Bandhan का त्योहार सावन शुक्ल पूर्णिमा को मनाया जाता है। सावन शुक्ल पूर्णिमा तिथि का आरंभ बुधवार 30 अगस्त को सुबह दस बजकर के उनसठ मिनट पर होगा और इसका समापन होगा गुरुवार 31 अगस्त को सुबह सात बजकर के पाँच मिनट पर। बहनों को सिर्फ भद्रा काल को ध्यान में रखते हुए भाई को राखी बांधने का समय इस बार निकालना होगा। Raksha Bandhan पर भद्रा काल में भाई को राखी बांधना वर्जित माना गया है। इस बार 30 अगस्त को पूर्णिमा तिथि के साथ ही भद्रा काल आरंभ हो जाएगा, जो रात को नौ बजकर के दो मिनट तक ये भद्रा काल रहेगा, यानी भद्रा काल करीब 10 घंटे तक रहेगा। इसलिए बहनें 30 अगस्त को भद्रा काल के बाद ही भाई की कलाई पर राखी बांध सकेगी। Raksha Bandhan पर राखी बांधने का शुभ मुहूर्त 30 अगस्त की रात नौ बजकर के तीन मिनट से लेकर के 31 अगस्त की सुबह सात बजकर के पाँच मिनट तक रहेगा। चूंकि 30 अगस्त को सुबह पूर्णिमा तिथि के साथ ही भद्रा काल आरंभ हो जाएगा और यह रात नौ बजकर के दो मिनट पर समाप्त होगा, इसलिए बहनें भद्रा काल समाप्त होने के बाद ही भाई को राखी बांध सकेगी। यानी 30 अगस्त को आपको राखी बांधने के लिए केवल रात्रि पहर का ही समय मिलेगा। 30 अगस्त को Raksha Bandhan मना रहे हैं तो रात में नौ बजकर के तीन मिनट के बाद ही आपको राखी बांधना चाहिए।
अगर आप 31 अगस्त को रक्षाबंधन मनाने वाले हैं तो इस दिन सुबह सात बजकर के पाँच मिनट से पहले ही भाई की कलाई पर राखी बांध दें, तभी आपका राखी पूर्ण होगा। इसके बाद सावन पूर्णिमा की तिथि और रक्षाबंधन का महत्व दोनों समाप्त हो जाएगा, यानी कि 31 अगस्त को सात बजकर के पाँच मिनट के बाद आप राखी नहीं बांध सकेंगे क्योंकि पूर्णिमा तिथि समाप्त हो जाएगी। आपको हर हाल में इस समय से पहले यानी कि 31 अगस्त को शाम सुबह में सात बजकर के पाँच मिनट से पहले ही राखी बांधना पड़ेगा, अन्यथा आप 30 अगस्त को नौ बजकर के तीन मिनट के बाद आप राखी बांध सकते हैं। अब ये चर्चा करते हैं कि राखी बांधते समय आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। देखिए, सबसे पहला चीज़, राखी बांधते समय एक मंत्र है, इस मंत्र का आपको मन ही मन जाप करते हुए राखी बांधना चाहिए। रक्षाबंधन का रक्षा सूत्र लाल, पीले और सफेद रंग का होना चाहिए, इसका भी ध्यान रखिए। रक्षा सूत्र यानी राखी हमेशा मंत्रों का जप करते हुए ही बांधना चाहिए। इस दिन बहने भाई को राखी बांधते समय इस मंत्र का उच्चारण मन ही मन अवश्य करिए। मन मंत्र है, येन बद्धो बलि राजा दान बेंद्रो महाबला तेन त्वाम रक्षा बदनामी रक्षे माचल माचला। इस मंत्र का जाप करते हुए आप राखी बांधेंगी तो अच्छा रहेगा। अब रक्षाबंधन पर भाई को क्या करना चाहिए? देखिए, रक्षा सूत्र यानी राखी बंधवाने के बाद भाई को अपने माता-पिता या किसी गुरुजन का आशीर्वाद अवश्य लेना चाहिए। यानी कि घर में माता-पिता है तो उसका पांव छू करके आप आशीर्वाद लीजिए। इसके बाद बहन को सामर्थ्य के अनुसार उपहार दीजिए। उपहार में ऐसी वस्तुएं दें जो दोनों के लिए मंगलकारी हो। काले वस्त्र, खाने पीने की तीखी या नमकीन चीजें भूलकर भी आपको उपहार में नहीं देना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से रिश्तों में खटास पड़ जाती है। अब ये जानते हैं कि रक्षाबंधन का पर्व अगर आप मना रहे हैं तो किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्या गलती आपको नहीं करना चाहिए। सबसे पहला चीज़, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि भद्रा काल में आप राखी नहीं बांधिए। भद्रा काल में कभी भी राखी नहीं बांधना चाहिए। इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा काल का साया रहेगा। भद्रा काल 30 अगस्त को सुबह पूर्णिमा तिथि के साथ आरंभ होगा और रात में नौ बजकर के दो मिनट तक रहेगा। दूसरी चीज, राखी बांधते वक्त भाई का चेहरा उत्तर या पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। अन्य दिशा में राखी बांधना अपशकुन होता है, इसका ध्यान रखिए। बाजार में आजकल प्लास्टिक की राखियां भी बिकने लगी है। प्लास्टिक को केतु का पदार्थ माना गया है और इसे बदनामी का कारक भी माना जाता है। इसके अलावा भाई को टूटी फूटी या अशुभ चिन्हों वाली राखी बांधने से भी बचना चाहिए। अच्छी राखी न मिलने पर आप कलावा भी बांध सकते हैं, इसका ध्यान रखिए। प्लास्टिक की राखी भी आप नहीं बांधे तो अच्छा रहेगा। रक्षाबंधन पर बहन को धारदार या नुकीली चीजें भेंट आप ना करें, उपहार ना दें। छुरी, कांटा, आईना या फोटो फ्रेम जैसी चीजें देने से भी बचें। बहन को रुमाल या जूते चप्पल भी गिफ्ट में नहीं दीजिए। आप ये समझ लीजिए कि ज्योतिष में बुध को बहनों का कारक माना गया है, इसलिए आप इससे जुड़ी चीजें, आप उसे ऐसी चीज ना दें जो आपके लिए और बहन के लिए दोनों के लिए हानिकारक हो। आप पैसा दे सकते हैं, कोई ज्वेलरी दे सकते हैं, कोई कपड़ा दे सकते हैं, लेकिन कपड़ा में काला कपड़ा आप नहीं दीजिए तो अच्छा रहेगा। रक्षाबंधन के दिन बहनों को भूल कर भी काले रंग के वस्त्र धारण नहीं करने चाहिए। इनकी जगह लाल पीले वस्त्र आप पहनना आपके लिए शुभ रहेगा। रक्षाबंधन के दिन घर में मांस, मदिरा या लहसुन प्याज जैसे तामसिक भोजन का भी सेवन आपको नहीं करना चाहिए। इस दिन शुद्ध और सात्विक खाना ही आपको खाना चाहिए, इसका ध्यान रखिए। राखी के दिन भाई को तिलक लगाने के लिए चंदन या फिर रोली का ही इस्तेमाल कर सकते हैं आप। इस दौरान सिंदूर का इस्तेमाल ना करें क्योंकि सिंदूर सुहाग की निशानी माना जाता है, इसीलिए आप रोली या चंदन का इस्तेमाल कर सकते हैं भाई को तिलक लगाने में। अब जो रक्षाबंधन की पूजा की थाली होती है, इस थाली में क्या होना चाहिए? देखिए, आपकी पूजा की थाली में धूप, घी का दीपक, उसमें रोली और चंदन रखिए। उसमें अक्षत भी रखना चाहिए जो टूटा फूटा ना हो। अपने भाई की रक्षा सूत्र भी उस थाली में आप रखें, साथ ही उसमें मिठाई भी आपको रखना चाहिए। अब जानते हैं कि रक्षाबंधन पर पूजन विधि क्या होगी। देखिए, रक्षाबंधन के दिन सबसे पहले भाई बहन दोनों जल्दी सुबह उठ करके स्नान करके साफ सुथरे कपड़े पहन करके भगवान सूर्य को आप जल अर्पित कीजिए। फिर घर के मंदिर में या पास के किसी मंदिर में जाकर के पूजा अर्चना कीजिए। भगवान की पूजा के बाद राखी बांधने से संबंधित सारी सामग्री आपको एकत्रित कर लेना चाहिए। इसके बाद मुख्य रूप से चांदी, पीतल, तांबे या स्टील की कोई भी साफ थाली लेकर के उस पर एक सुंदर साफ सुथरा कपड़ा बिछा लें। उस थाली में एक कलश, नारियल, सुपारी, कलावा, रोली, चंदन, अक्षत, दही, राखी और मिठाई रख लीजिए। सामग्री को सही से रखने के बाद घी का दिया भी रखिए।
यह थाल पहले अपने घर में या मंदिर में भगवान को समर्पित कीजिए। सबसे पहले एक राखी भगवान कृष्ण को या भगवान गणेश को आप अर्पित कीजिए। भगवान को राखी अर्पित करके उसके बाद शुभ मुहूर्त देख करके भाई को पूर्व या उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके बिठा दीजिए। इसके उपरांत भाई को तिलक लगाइए, फिर राखी यानी रक्षा सूत्र बांधिए। इसके बाद उनकी आरती करें। इसके बाद अपने भाई का मिठाई से मुंह मीठा करें। राखी बांधते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि भाई बहन दोनों का सिर किसी कपड़े से ढका होना चाहिए। रक्षा सूत्र बंधवाने के बाद माता पिता या घर के बड़ों का आशीर्वाद भी आप अवश्य लीजिए। रक्षाबंधन का एक पौराणिक महत्व भी है। देखिए, रक्षा के लिए बांधा जाने वाला धागा रक्षा सूत्र कहलाता है। मानते हैं कि राजसूय यज्ञ के समय भगवान कृष्ण को द्रौपदी ने रक्षा सूत्र के रूप में अपने आंचल का टुकड़ा बांधा था। इसके बाद बहनों द्वारा भाई को राखी बांधने की परंपरा शुरू हुई थी। साथ ही पहले के समय में ब्राह्मणों द्वारा अपने यजमानों को राखी बांधकर उनकी मंगल कामना की जाती थी। इस दिन वेद पाठी ब्राह्मण यजुर्वेद का पाठ शुरू करते थे। इसलिए रक्षाबंधन के दिन यानी कि श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा वाले दिन शिक्षा का आरंभ करना भी बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो आज मैंने आपको बताया कि रक्षाबंधन के समय आपको क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, किस समय राखी बांधना है, क्या है शुभ मुहूर्त और किस तरह से आप राखी बांधेंगे, किस तरह से आप पूजा करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी रक्षाबंधन के दिन इस तरह से राखी बांधेंगे तो उसके भाई के जीवन में हर तरफ से सफलता प्राप्त होगी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।